क्या आपको पता है कि आपकी फसलों को भी विटामिन चाहिए? ओ, आपको नहीं पता? चलो मैं आपको बताता हूं। ACEDK, ये कोई अंग्रेजी के शब्द नहीं है। ये नाम है विटामिन्स के, जो कि हमारी बॉडी को बनाते हैं। हमें छोटी छोटी मात्रा में विटामिन चाहिए। विटामिन हमारी बॉडी को बनाते हैं, चलाते हैं और रक्षा करते हैं। हमारी हड्डियों और स्किन को बनाते हैं और मजबूत करते हैं। क्या आपको पता है कि हमारी तरह पौधों को भी विटामिन्स की जरूरत है? पौधों को बीमारियों से बचाने के लिए, कीड़ों से लड़ने के लिए और न्यूट्रिएंट्स से ताकत लेने के लिए विटामिन्स की बहुत जरूरत है। जब पौधे में विटामिन की कमी होती है तो पौधा कमजोर हो जाता है, उसे बीमारियां जल्दी लगती हैं। इसलिए पौधे को बाकी सब न्यूट्रिएंट्स के साथ विटामिन्स की भी जरूरत पड़ती है। परंतु कई बार हम पौधे का पूरा ध्यान रखते हैं, सभी न्यूट्रिएंट्स देते हैं, परंतु विटामिन्स नहीं देते और हम पौधे से पूरा उत्पादन नहीं ले पाते या फल अथवा सब्जी पूरी तरह से तैयार नहीं हो पाते। इसलिए पौधों को बाहर से विटामिन देना जरूरी होता है। परंतु आप विटामिन लाएंगे कहां से? चिंता मत कीजिए, अब आ गया है danza power. Danza देगा आपके पौधों को विटामिन। आपके पौधों को पूरी विटामिन मिले, इसलिए danza में एक विटामिन का घोल बनाया है। इस घोल में पौधों के सभी विटामिन मौजूद हैं। आप danza का स्प्रे फूल बनते वक्त करें और फिर देखें danza का कमाल। आप danza को हर इंसेक्टिसाइड स्प्रे में भी मिक्स कर सकते हैं। तो आज ही danza power लाएं और अपने पौधों को विटामिन दीजिए। याद रखिए, एक पंप में एक danza पाउच डालना है। जी हां, जब भी आप कोई कीड़ेमार दवाई का स्प्रे करें, उस टंकी में danza का एक पाउच मिला दें।